ये है बार-बार कटाई वाली कॉप्स 31 ग्रास एकदम सौप्ट पत्ते मीठा मुलायम रसीला एक साल में बारा तीन साल तक लगातार 36 कटाई देने वाला ये है कॉप्स 31 हाई टेक किसान ग्रुफार्म उत्तर प्रदेश लखनव से आप सभी किसान भाईयों का एक बार फिर से स्वागत है जो किसान भाई भी हमसे नए जुड़ हैं वो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें किसान दोस्तों हाई टेक किसान ग्रुफार्म लगातार हरे चारे पर रिसर्च कर रहा है आपको मैं इस चारे के बारे में कई बार बताया हूं आज एक बार फिर से आपको बता रहा हूं कि इस चारे की बुवाई आप गर्मी के सुरुवाती दिनों में करके किस तरह से अधिक पैदावार पा सकते हैं जैसा कि आपको पता है गर्मी का मौस बात में कौन सहराचारा लगाना चाहिए किस तरीके का लगाना चाहिए इस पर मैं इस वीडियो में बात कर रहा हूं जैसे कि आपको पता है हमारे कॉप्स थर्टीवन के बारे में यह हाइटेक किसान का एकदम नया और विस्ट सिलर वराइटी है दोजार तेईस में यह सरवाधिक विक्री होने वाला हमारे फर्मस से चारा था और हज्जारों किसान इस चारे को लेकर संतुष्ठ हैं वह अपने डेरी फार्मिंग में गोड फार्मि रहें किसान दोस्तों कॉफ्स थर्टीवन ग्रास को आप एक बार बुवाई करके सभी मौसमों में अच्छी पैदावार ले सकते हैं लगातार तीन साल तक हर महीने कटाई देता है यह बिजाई के लिए तो आप इसकी बिजाई बारों महीना किसी भी मौसम में कर सकते हैं लेकिन अभी आप अगर गर्मी के सुरुवाती दिनों में कर रहे हैं तो इसमें फुटाओ इसमें ग्रोथ काफी अच्छा होता है इसमें किसान दोस्तों डंठल नहीं होते हैं जरा से भी डंठल नहीं होता है नीचे से लगा कि उपर तक यह पूरी तरह से मुलायम होता है कटिंग दर कटिंग के बाद नीचे इसमें एक गुच्छा टाइप का बनता जाता है ताकि इसकी जो पकड़ है जमीन में वो मजबूत होती है और बारिस में इसमें गिरने का कोई डर नहीं होता है यह इस चारे की क्वाल्टी है कॉफ 31 की जो बिजाई होती है जैसे हम ना उसके बाद पहले कटिंग जो है 40 से 45 दे फिर सारी कटिंग लगभग 30-35 दिन के आसपास आती रहती है पौधा लगभग 5-6 फिर तक की हाइट का हो जाता है हाइटेक किसाने गुरुफ फार्म कॉफ 31 जौर के बीच की सप्लाई आल ओबर इंडिया कैसान बिल्वरी की चाहते हैं तो जो स्क्रीन पर हमारा नमबर चल रहा है उसके संपर्क करें यह हमारे ऑनलाइन स्टोर www.hitechkisand.com पर भी जाके इसको पर्चस कर सकते हैं अगर वीडियो अच्छी लग रही हो तो इसको जरूर सेयर करिएगा अगर फेस्बुक पर देख रहे हैं तो पेज क स्टाइब करिएगा